देश में कोरोना वारस के मरीज अब तीजी से बढ़ते जा रहे हैं। देश में अब तक 71 लोगों की मौत हो चुकी है। जबकि 2590 लोग संक्रमित पाए गए हैं। दिल्ली के निजामोदीन में आयोजित मरकज में शामिल हुए तबलिकी जमात में कोरोना वारस फैल गया है। इनमें तिलंगाना के छे जमातियों की मौत भी हो गई है। तबलिकी जमात गीला परवाही के कारण कोरोना वारस से संक्रमितों की संक्यात तैजी से फैल रही केंदरी स्वास्त मंत्राले की मताबिक दो दिन में 15 राजियों में 800 ऐसे पॉजटिव मरीज मिले हैं जो तबलीगी जमात से जुड़े हैं वहीं बीते 24 घंटे में 15 मौत हुई है जिन में कई जमात से जुड़े हैं मंत्राले ने कहा कि एक गलती की वज़े से संक्रमन इतनी तेजी से बढ़ा है इस बीच देश में मरीजों की संख्या बढ़कर 2590 हो गई है जबकि 68 लोग जान गवा चुके हैं इनमें से 21 तबलीगी जमात से जुड़े हुए हैं स्वास्त मंत्राले के संयुक्त सचीव लव अगरवाल ने बताया कि दो दिन में तबलीगी जमात से जुड़े 647 मरीज मिले हैं लोगडाउन वा समाजिक दूरी के कारण देश में पहले ही सनुपात में मरीज नहीं आ रहे थे लेकिन रात को जब राज्यों के आकड़े आ राजस्तान तमिलनाडू तेलंगाना उत्तराखंड उत्तर प्रदेश और मद्य विदेश में भी जमात से जुड़े संक्रमित मिले हैं इस बीच ग्रहमंत्राले ने जमात में शामिल हुए 360 और विदेशियों को ब्लैक लिस्ट करने की कवायश शुरू कर दी है ये लोग पहले ही देश छोड़ चुके थे इससे पहले जमात से जुड़े 960 विदेशियों को ब्लैक लिस्ट किया जा चुका है और उनके खिलाफ वीजा नियमों की उलंखन के तहत कारवाई की जा रही है subscribe our channel and press the bell icon for more updates